Hey guys, welcome back to mumss made. आज हम बनाएंगे door hanging और वो भी नेशनल थीम में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमें लेना है वाइट और ग्रीन ऊन, कुछ ऊन से बने पॉम पॉम्स, गोल्डन फ्लावर और कुछ मोती। मोती आप अपनी प्रेफरेंस से ले सकते हैं। सबसे पहले बेस बनाने के लिए ऊन से एक चोटी बनाना है। टांगने के लिए लूप पहले ही अटैच कर लें। जितना लंबा toran चाहिए उससे डबल ऊन लेकर स्टार्ट करें। चोटी की दूसरी साइड अभी के लिए ऐसे ही छोड़ दें। सर्किल बनाने के लिए मैं वन फोर्थ न्यूज़पेपर यूज़ कर रही हूँ। निटिंग नीडल की हेल्प से रोल करके फ्लैट करना है और ग्लास के ऊपर फेविकॉल लगाते हुए एक राउंड बना लेना है। कुछ सेकंड्स ऐसे ही होल्ड करें ताकि शेप फिक्स हो जाए। ऐसे हमें ग्यारह सर्कल्स बनाना है। पहले इसको नीचे से निकाल लें और ऊन से पूरा लपेट लें। पहले लगभग दो या सवा दो मीटर डबल करके वाइट ऊन लेकर लपेटना स्टार्ट करें और पूरा होने पर अच्छे से बांध लें। ऐसे ही ग्रीन ऊन से करें। अब इस पर गोटा लगाना है जिससे ये और भी प्यारा लगेगा। ग्लूगन की हेल्प से एंड को सिक्योर करके इस पूरे सर्किल पर ऐसे लगाएं, फिर वापस दूसरी साइड घुमाकर क्रॉस करते हुए लगाएं। अब गोटे को कट करके एंड को सिक्योर कर लें। ऐसे मैं पाँच ले रही हूँ। अब ग्रीन सर्किल को तैयार करना है। गोटे को फिक्स करके छह बार ऐसे लपेटें और एंड को पीछे की साइड सिक्योर करें। अब एक मजबूत सा धागा लेकर बीच से ऐसे बांध लें। ऐसे हमें छह सर्कल्स चाहिए। अब स्ट्रिंग तैयार करेंगे। थोड़ी सी ऊन लेकर इसमें सबसे पहले ऑरेंज पॉम पॉम लें, फिर एक वाइट मोती, फिर गोल्डन मोती, फिर लंबा वाला मोती डालें। उसके बाद वाइट पॉम पॉम डालना है, फिर उसी सीक्वेंस में मोती डालें। इसके बाद ग्रीन पॉम पॉम और फिर मोती और लास्ट में येलो पॉम पॉम और मोती। ये देखिए, पॉम पॉम और मोती को ऐसे ही अरेंज करना है। इसकी एंड पर टेसिल लगाना है। टेसिल के लिए ऊन को थर्टी टाइम्स हाथ पर लपेटें और स्ट्रिंग की ही एंड से बांध लें। ऊन को नीचे करते हुए ग्रीन ऊन से फिनिश करें और नीचे से कट करके शेप दे दें। ऐसे ही हमें डिफरेंट साइजेस में स्ट्रिंग्स तैयार करना है। ऐसे सिर्फ दो स्ट्रिंग्स बनानी है। जो एक्सट्रीम लेफ्ट और राइट में स्ट्रिंग्स होंगे वो सबसे लंबे होंगे। उनके बाद मोती और एक एक पॉम पॉम हर स्ट्रिंग में कम होते चले जाएंगे। ये पूरे दस स्ट्रिंग्स बन गए हैं। अब बस मिडिल वाला बनाना है। उसके लिए ऑरेंज पॉम पॉम लें, मोती लें और बस टेसल अटैच कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। हमारी वीडियोस में दिखाए जाने वाले किसी भी आइटम के परचेज़ के लिए आप हमें व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर कुछ कस्टमाइज़ बनवाना हो तो ज़रूर बताएं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब क्रोशे से सिंपल सा फ्लावर बनाएं। जिनको क्रोशे नहीं आता है वो इस स्टेप को स्किप कर दें।
हम ग्रीन ऊन में एक डेकोरेटिव मोती अटैच करेंगे, सिर्फ मोती भी अच्छा दिखेगा। इसमें मैंने चार चेन्स की एक रिंग बनाई है और सोलह डबल क्रोशे करके फ्लावर तैयार किया है। ऐसे दो फ्लावर्स बनाएं हर स्ट्रिंग के लिए। अब डेकोरेटिव मोती लेकर ऊन के एक एंड पर अटैच करें और क्रोशे फ्लावर्स को ऊपर नीचे रखते हुए सुई की हेल्प से टक कर लें और बीच में मोती लगाएं। ऐसे पूरे दस स्ट्रिंग्स चाहिए होंगे। अब चलिए इसको बांधते हैं। जो हमने चोटी बनाई थी उसे रखें, फिर ग्रीन वाला रिंग लें और इसमें बड़ा वाला स्ट्रिंग एक साइड में बांधकर उसी ऊन को रिंग की दूसरी साइड बांधकर चोटी में बांध लें। अब नेक्स्ट स्ट्रिंग लें, इस बार वाइट रिंग लेना है। इसको हम ऊपर और नीचे अलग अलग ऊन से अटैच करेंगे। ये देखिए, मैंने सारे रिंग्स और रिंग्स के साथ पॉम पॉम वाले स्ट्रिंग्स लगा लिए हैं। अब चोटी का दूसरा एंड ट्रिम करें और ग्रीन ऊन से अच्छे से बांधकर लूप तैयार करें। जितना एक नॉर्मल डोर होता है तीन फीट चौड़ाई का, ये door hanging उसी साइज़ का तैयार होगा। अब जो हमने ग्रीन स्ट्रिंग्स तैयार किए थे क्रोशे फ्लावर्स और मोती के साथ, वो हर रिंग के बीच में चोटी पर अटैच कर लें। अब नेक्स्ट हमें सारे रिंग्स और ग्रीन यार्न आपस में हॉट ग्लू गन से जोड़ना है। कोई भी स्पेशल ओकेजन हो, कोई नेशनल फेस्टिवल हो, तो ऐसे toran से डेकोरेशन करना एकदम परफेक्ट रहता है। अब इसमें लास्टली गोल्डन फ्लावर्स लगाने हैं। ये सब चीज़ें मार्केट में आसानी से अवेलेबल होती हैं। हॉट ग्लू गन की हेल्प से एक एक करके फ्लावर्स लगाने हैं दो रिंग्स के बीच में। हमारा प्यारा सा door hanging बनकर रेडी है। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। और भी हैंडमेड आइटम्स के लिए आप Instagram पर हमें फॉलो करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and thanks for watching.